नमस्कार, हनुमानगढ़ राजस्थान से मैं आनंद जैन आपका ShreeDevi Classes यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं, जहां हम विज्ञान और इंजीनियरिंग विषयों में बेहतर समझ बना के रुचि पैदा कर रहे हैं। चैनल की तरफ से आप सभी लोगों को नए साल 2023 की हार्दिक शुभकामनाएं। इस साल आपकी मेहनत और कार्य आपके लिए ज़्यादा बेहतर सफलताएं और खुशियां लाएं, इन्हीं कामनाओं के साथ आज हमारी सीनियर सेकेंडरी फिजिक्स भौतिकी की प्लेलिस्ट में विद्युत परिपथ अध्याय में रासायनिक सेल के बारे में जानते हैं और समझते हैं। सेल में विद्युत वाहक बल और आंतरिक प्रतिरोध किन कारकों पर निर्भर करता है, विविध प्रकार के प्राथमिक सेल कौन-कौन से हैं, सेल के विद्युत वाहक बल और आंतरिक प्रतिरोध को समझते हुए कुछ संख्यात्मक प्रश्न करके समझ को परीक्षा उपयोगी बनाते हैं। शुरू करते हैं। कुछ विशेष पदार्थों के संयोजन से रासायनिक क्रियाओं द्वारा रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदला जा सकता है और इस संयोजन को हम सेल कहते हैं। सेल दो प्रकार के होते हैं। एक सेल प्राथमिक सेल कहलाते हैं जिनमें रासायनिक प्रक्रिया केवल एक तरफा चलती है। ऐसे सेल के पदार्थों को हम दोबारा विद्युत ऊर्जा देके उल्टी दिशा में उत्क्रमणीय रूप से नहीं चला सकते हैं। इन सेलों में पुनः आवेशन नहीं हो सकता है। वहीं कुछ लेड एसिड प्रकार के सेल द्वितीयक सेल कहलाते हैं जिनमें रासायनिक प्रक्रियाएं उत्क्रमणीय होती हैं और इन्हें रासायनिक क्रिया से विद्युत ऊर्जा प्राप्त करने के बाद वापस विद्युत ऊर्जा देके रसायनों का पुराना रूप पुनः प्राप्त किया जा सकता है और बार-बार इस्तेमाल किया जा सकता है। सबसे पहला वैद्युत ऊर्जा रासायनिक स्रोत 1801 में वोल्टा सेल में वोल्टा ने तांबे कॉपर के धन इलेक्ट्रोड एनोड का इस्तेमाल किया और जिंक धातु को ऋण इलेक्ट्रोड कैथोड के रूप में प्रयोग किया गया और एक विलयन तनु सल्फ्यूरिक अम्ल का विद्युत अपघट्य के बतौर लिया गया। इस विलयन में तनु सल्फ्यूरिक अम्ल हाइड्रोजन आयन और सल्फेट आयन में आयनीकृत हो जाता है। इन आयनों की पसंदगी एफिनिटी दोनों इलेक्ट्रोडों के लिए अलग अलग है। एच आयन तांबे की ओर आकर्षित होते हैं और सल्फेट आयन जिंक की तरफ आकर्षित होते हैं और जिंक के कैथोड पर सल्फेट आयन अपने दो इलेक्ट्रॉन जिंक को दे के जिंक के साथ रासायनिक क्रिया करके जिंक सल्फेट बना के तनु सल्फ्यूरिक अम्ल में घुल जाता है। अर्थात एक जिंक का परमाणु जब विलयन में घुलता है तो जिंक इलेक्ट्रोड पे दो इलेक्ट्रॉन के बराबर ऋणावेश प्राप्त हो जाता है और इस प्रक्रिया में जिंक के ऋणावेशित इलेक्ट्रोड का विभव विद्युत अपघट्य के सापेक्ष ऋणात्मक शून्य दशमलव छह दो वोल्ट मान का प्राप्त हो जाता है। उसी दौरान धनायन एच आयन तांबे के इलेक्ट्रोड के पास जाके उनसे इलेक्ट्रॉन प्राप्त करके उदासीन हो जाते हैं और दो एच परमाणु एक हाइड्रोजन गैस का अणु बनाकर हाइड्रोजन गैस विलयन से बाहर उड़ जाती है और इस प्रक्रिया में तांबे के इलेक्ट्रोड के पास इलेक्ट्रॉन की कमी से धनावेश आ जाता है और इसका विभव विद्युत अपघट्य के सापेक्ष शून्य दशमलव चार छह वोल्ट अधिक हो जाता है। और जब तांबे और जिंक के बीच में विभवांतर एक दशमलव जीरो आठ वोल्ट के बराबर हो जाता है तो ये रासायनिक क्रियाएं रुक जाती हैं। लेकिन जब हम बाह्य परिपथ में संपर्क बनाते हैं तो जिंक के इलेक्ट्रॉन बाह्य परिपथ में जिंक से तांबे की तरफ प्रवाहित होते हैं और हम परंपरानुसार इलेक्ट्रॉन के प्रवाह दिशा से विपरीत दिशा में परंपरागत धारा का प्रवाह मान लेते हैं। धारा प्रवाह से दोनों इलेक्ट्रोडों पे जब आवेश कम हो जाते हैं, विभवांतर का मान कॉपर और जिंक के बीच में कम होने लगता है, तो रासायनिक क्रिया फिर चालू हो जाती है और इस तरह से रासायनिक क्रिया से बाह्य परिपथ में धारा का प्रवाह तब तक जारी रहेगा जब तक सारा जिंक जिंक सल्फेट के रूप में विलयन में घुल ना जाए। इस तरह के वोल्टा सेल में दो खामियां हैं। एक खामी जिंक में अशुद्धियों के कारण जिंक का लगातार बाह्य परिपथ में धारा प्रवाह ना हो तब भी खत्म होना है, और दूसरी खामी एच आयनों का और हाइड्रोजन गैस का तांबे के धन इलेक्ट्रोड के पास एकत्र होके बाह्य परिपथ में धारा प्रवाह को घटाना है। इन्हें हम क्रमशः स्थानीय क्रिया और ध्रुवीकरण कहते हैं। जरा इन्हें समझते हैं। वोल्टा सेल का एक दोष स्थानीय क्रिया इस जिंक कैथोड इलेक्ट्रोड में अशुद्धियों के कारण होती है और ये अशुद्धियां तांबा, लोहा, टिन, कार्बन या सीसा इनमें से कोई एक हो सकती है। और ऐसी स्थिति में अशुद्धि मिला हुआ जिंक जब विद्युत अपघट्य विलयन तनु सल्फ्यूरिक अम्ल में डाला जाता है और बाह्य परिपथ में धारा प्रवाह भी नहीं हो रहा है, तब भी जिंक लगातार खत्म होता रहता है और इसका कारण अशुद्धियों का इसी इलेक्ट्रोड में जिंक कैथोड के साथ एनोड के बतौर कार्य करना हुआ और इस प्रक्रिया में तनु सल्फ्यूरिक अम्ल का सल्फेट आयन जिंक के साथ क्रिया करके जिंक को दो इलेक्ट्रॉन देता है और ये अशुद्धियां हाइड्रोजन आयन को उन्हीं इलेक्ट्रॉनों को प्रदान करके हाइड्रोजन गैस बना देती है। इस प्रकार सेल में स्थानीय धारा प्रवाह से बाह्य परिपथ में धारा प्रवाह नहीं होने के बावजूद भी जिंक का लगातार उपभोग क्षय होता है। सेल के इस्तेमाल के दौरान स्थानीय क्रिया से बचने के लिए जब हम सेल का इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं तो जिंक की छड़ को विद्युत अपघट्य से बाहर रखा जा सकता है, अन्यथा जिंक के ऊपर पारे की एक परत चढ़ाई जा सकती है। इस तरह से पारे में समामेलित अमलगमेटेड जो जिंक की छड़ है उसमें पारे की परत अंदर जो अशुद्धियां हैं उन्हें विद्युत अपघट्य के साथ क्रिया करने नहीं देती, उन्हें ढककर रखती है। वहीं जिंक पारे में घुल घुल के सतह पर आकर विद्युत अपघट्य के साथ रासायनिक रूप से कार्यशील रहता है और इस तरह से पारे में समामिलित अमलगमेटेड जिंक की छड़, जिंक के ऊपर पारे का लेप किया हुआ है, परत चढ़ी हुई है, उसमें स्थानीय क्रिया से बचाव हो जाता है। प्राथमिक सेल में इस्तेमाल के दौरान एक दूसरा दोष ध्रुवीकरण Polarization है, जिसमें एनोड इलेक्ट्रोड कॉपर के चारों तरफ एच आयन इलेक्ट्रॉन की प्रतीक्षा में इकट्ठे हो जाते हैं और वो दूसरे एच आयन को प्रतिकर्षित करते हैं। इसी तरह से एच आयन से जो एच टू गैस इलेक्ट्रोड के पास ज्यादा मात्रा में इकट्ठी हो जाती है वो एक कुचालक का व्यवहार करती है और विलयन के अंदर आयनों का मुक्त आवागमन बाधित होता है और उससे सेल के अंदर आंतरिक प्रतिरोध बढ़ जाता है। सेल के बढ़े हुए आंतरिक प्रतिरोध में विभवपात होने से सेल के सिरों पर विभवांतर धारा प्रवाह के दौरान घटने लगता है और सेल से निर्गत धारा और विभव का मान कम हो जाता है। सेल में ध्रुवीकरण की समस्या को रोकने के लिए इकट्ठी होने वाली हाइड्रोजन को पानी में बदलने वाला एक विध्रुवक डीपोलराइजिंग एजेंट का इस्तेमाल किया जाता है। ये विध्रुवक ऑक्सीजन से भरपूर होते हैं और ऑक्सीकारक का कार्य करते हैं। हम लेक्लांसे सेल में कार्बन इलेक्ट्रोड के चारों तरफ मैग्नीज डाइऑक्साइड का इस्तेमाल करते हैं, जो डीपोलराइजिंग एजेंट का काम करता है। वहीं डैनियल सेल में जो हमारा एनोड कॉपर का पात्र होता है उसके चारों तरफ हम कॉपर सल्फेट का विलयन इस्तेमाल करते हैं और ये विलयन वी ध्रुवक का कार्य करता है। वोल्टा सेल में जो खामियां थी उन्हें दूर करते हुए एक उन्नत सेल डैनियल सेल के रूप में हमने प्राप्त किया। डैनियल सेल में वोल्टा सेल की भांति ही एनोड कॉपर का है, कैथोड जिंक की है और विद्युत अपघट्य तनु सल्फ्यूरिक अम्ल का घोल है। एनोड, कैथोड और विद्युत अपघट्य एक ही प्रकार के होने के कारण डैनियल और वोल्टा सेल दोनों के विद्युत वाहक बल एक समान एक दशमलव शून्य आठ वोल्ट है। यहाँ हम स्थानीय क्रिया से बचने के लिए जिंक की रोड को अमलगमेटेड लेते हैं, ये पारे के साथ समामेलित है। वहीं विध्रुवीकारक के लिए जो हमारा एनोड तांबे का पात्र है उसमें कॉपर सल्फेट का विलयन का इस्तेमाल किया जाता है। इस्तेमाल के दौरान सेल के सिरों पर voltage स्थिर एक दशमलव शून्य आठ बनी रहती है, इसीलिए डैनियल सेल को एक मानक सेल के रूप में भी हम प्रयोगशालाओं में इस्तेमाल करते हैं। वोल्टा और डैनियल सेल के अलावा लेक्लांसे सेल के बारे में भी परीक्षाओं में प्रश्न पूछे जाते हैं। लेक्लांसे सेल में हम कार्बन की छड़ को एनोड के तौर पे इस्तेमाल करते हैं, जिंक की छड़ कैथोड के रूप में इस्तेमाल होती है और स्थानीय क्रिया को रोकने के लिए इसे अमलगमेटेड समामेलित किया हुआ है, पारे की परत चढ़ाई हुई है और विद्युत अपघट्य के रूप में लेक्लांसे सेल में अमोनिया क्लोराइड का विलयन इस्तेमाल किया जाता है। ध्रुवण Polarization से बचने के लिए एनोड कार्बन छड़ के चारों तरफ मैग्नीज डाइऑक्साइड विध्रुवक के तौर पे इस्तेमाल की जाती है। एम एन ओ टू में चालकता बढ़ाने के लिए कोयले का चूरा मिला दिया जाता है। इस सेल में विद्युत वाहक बल भी सापेक्षता अच्छा एक दशमलव पांच वोल्ट अधिक मान का है। जो पदार्थ इस्तेमाल किए गए हैं कार्बन, जिंक और अमोनिया क्लोराइड, वो बहुत ज्यादा महंगे नहीं है, सस्ते हैं, इसीलिए लेक्लांसे सेल का व्यावसायिक रूप से काफी प्रयोग होता है। इसके इस तरल रूप के बजाय सुवाह्य रूप का शुष्क रूप ड्राई सेल हमारी घड़ियों, ट्रांजिस्टर और दूसरे इलेक्ट्रॉनिक परिपथों में इन दिनों काफी इस्तेमाल होता है। इसमें मध्य भाग में ये जो कार्बन की छड़ है वो एनोड का काम करती है, जो जिंक का पात्र है वो कैथोड का ऋण इलेक्ट्रोड का काम करता है। दोनों के बीच में यहाँ एक कुचालक सतह दोनों इलेक्ट्रोडों के मध्य विद्युत अंतराल बनाती है। विद्युत अपघट्य के रूप में अमोनिया क्लोराइड को लकड़ी के बुरादे में अवशोषित करके इस्तेमाल किया जाता है। लकड़ी के बुरादे में चालकता बढ़ाने के लिए अमोनिया क्लोराइड के इस पेस्ट में कुछ मरकुरस क्लोराइड और कुछ कोयले का चूरा भी डाल दिया जाता है। विध्रुवक के रूप में कार्बन इलेक्ट्रोड के चारों तरफ मैग्नीज डाइऑक्साइड का इस्तेमाल किया जाता है। इसमें भी चालकता बढ़ाने के लिए कोयले का चूरा डाला हुआ होता है। एक सेल का विद्युत वाहक बल electromotive force E M F E विद्युत अपघट्य में रखे हुए एनोड और कैथोड के बीच में प्राप्त वो विभवांतर है जो सेल के सिरों को खुला रखने पर बिना किसी धारा प्रवाह के दौरान हमें प्राप्त होता है। बगैर धारा की स्थिति में सेल के आंतरिक प्रतिरोध में कोई विभवपात नहीं होता और एनोड और कैथोड के बीच में उत्पन्न विभवांतर ही सिरों पर हमें प्राप्त हो जाता है। तो खुला परिपथ स्थिति में सिरों का विभवांतर ही सेल का विद्युत वाहक बल Emf E है। एक सेल के विद्युत वाहक बल का मान उसमें उपयोग में लिए गए एनोड, कैथोड और, और विद्युत अपघट्य पे निर्भर करता है। ये इलेक्ट्रोड की ज्यामिति, उनके बीच में दूरी, विद्युत अपघट्य की सांद्रता, ताप इत्यादि पे निर्भर नहीं करता है। एक सेल परिपथ में विद्युत वाहक बल धारा प्रवाह के दौरान आंतरिक प्रतिरोध और बाह्य प्रतिरोध दोनों पर कार्यरत रहता है। परिभाषा अनुसार सेल का विद्युत वाहक बल वह जूल में किया गया कार्य है जो एकांक धन आवेश एक कूलाम को पूरे सेल परिपथ में आंतरिक प्रतिरोध और बाह्य प्रतिरोध दोनों के विरुद्ध चलाने में किया जाता है। सेल में विद्युत वाहक बल के अलावा कार्य व्यवहार को प्रभावित करने वाला दूसरा महत्वपूर्ण कारक आंतरिक प्रतिरोध है, जिसे स्मॉल are से इंगित करते हैं। विद्युत अपघट्य विलयन में जो आवेश वाहक हैं, जो दोनों इलेक्ट्रॉन और दोनों प्रकार के धन और ऋणायन हो सकते हैं, उनके प्रवाह का विरोध जो सेल के अंदर होता है उसे सेल का आंतरिक प्रतिरोध कहते हैं। मुख्यतः ये आवेश वाहक जो धारा प्रवाह में योगदान करते हैं वो धनायन और ऋणायन है और उनके विलयन के अंदर दोनों इलेक्ट्रोडों के बीच में धारा प्रवाह के दौरान आवागमन का विरोध सेल का आंतरिक प्रतिरोध है, जो निम्न कारकों पर निर्भर करता है। सेल का आंतरिक प्रतिरोध विद्युत अपघट्य की चालकता पर निर्भर करेगा और ये चालकता विद्युत अपघट्य की सांद्रता और तापमान पर निर्भर करेगी। एक तनु विलयन में अधिक मात्रा में विद्युत अपघटन होने से आयनों की मात्रा अधिक होगी, पदार्थ मात्रा कम होने से, टक्करें कम होने से आयनों की गतिशीलता भी अच्छी होगी और चालकता का मान अधिक रहेगा। वहीं अगर हम तापमान बढ़ाते हैं अपघट्य का तो आयनों की गतिशीलता बढ़ जाती है और उससे विद्युत अपघट्य की चालकता बढ़ जाती है। तो तनु घोल और उच्च तापमान के विद्युत अपघट्य का आंतरिक प्रतिरोध कम मान का होगा। सेल के आंतरिक प्रतिरोध का मान दोनों एनोड और कैथोड के बीच में क्या दूरी है उस पर भी निर्भर करेगा। वस्तुतः ये विद्युत धारा प्रवाह के रास्ते की लंबाई हो गई है और अगर हम दोनों इलेक्ट्रोडों के बीच की दूरी बढ़ाते हैं तो आंतरिक प्रतिरोध उसके समान अनुपात में बढ़ता है। सेल का आंतरिक प्रतिरोध इलेक्ट्रोडों के उस क्षेत्रफल पर भी निर्भर करेगा जो विद्युत अपघट्य में डूबा हुआ है। वस्तुतः ये धारा प्रवाह का काट क्षेत्रफल हो गया है। सेल का आंतरिक प्रतिरोध डूबे हुए क्षेत्रफल के व्युत्क्रम अनुपात में होता है। सेल का आंतरिक प्रतिरोध सेल के दोष ध्रुवीकरण पर भी निर्भर करेगा। अगर सेल में ध्रुवीकरण की मात्रा अधिक है, एनोड के पास एच आयन और हाइड्रोजन गैस अधिक मात्रा में संघनित हो गई है, तो वो सेल के अंदर आयनों के आवागमन को अधिक रोकेगी और सेल का आंतरिक प्रतिरोध अधिक हो जाएगा। सेल का आंतरिक प्रतिरोध सेल की धारा पे भी निर्भर करेगा, क्योंकि अगर धारा का मान बढ़ता है तो ध्रुवीकरण की मात्रा बढ़ने से सेल का आंतरिक प्रतिरोध बढ़ सकता है।
व्यवहारिक विद्युत परिपथ में सेल एक विद्युत वाहक बल के स्रोत के साथ श्रेणी में एक आंतरिक प्रतिरोध लगे हुए का समूह है और जब सेल एक बाह्य प्रतिरोध में धारा का प्रवाह करता है तो उसके आंतरिक प्रतिरोध में भी वही धारा प्रवाह एक विभवपात करती है और उस विभवपात से जो धारा का मान बढ़ने से अधिक मान का हो जाता है, सेल के सिरों पर जो बाह्य प्रतिरोध को विभव मान मिल रहा है उसका मान घटता है। अर्थात अगर हम सेल से ज्यादा धारा प्राप्त करेंगे तो सेल के सिरों पर विभव का मान सरल रेखीय रूप से अधिक धारा पे कम होता हुआ प्राप्त होगा। एक सेल के तुल्य परिपथ प्रारूप एक विद्युत वाहक बल स्रोत और श्रेणी में जुड़े हुए आंतरिक प्रतिरोध के साथ सिरों पर जब हम बाह्य प्रतिरोध जोड़ते हैं और सेल का विद्युत वाहक बल दोनों आंतरिक प्रतिरोध और बाह्य प्रतिरोध में धारा प्रवाह करता है तो ये माना जाता है कि विद्युत वाहक बल बाह्य प्रतिरोध और आंतरिक प्रतिरोध दोनों के कुल प्रतिरोध में धारा का मान बना रहा है और विभव और प्रतिरोध का अनुपात धारा हो गई है। वहीं जो सेल के सिरों पे विभवांतर हमें प्राप्त होता है वो केवल बाह्य प्रतिरोध के आर पार है और विभवांतर जो सिरों पर आया है और बाह्य प्रतिरोध का अनुपात भी सेल की धारा का रूप हो सकता है। वहीं अगर आंतरिक प्रतिरोध के दो सिरों को चिन्हित करके उनके विभवांतर को ज्ञात करें तो हम ई के विभव वृद्धि और सिरों के विभवांतर वी में कमी के अंतर के अनुसार आंतरिक प्रतिरोध के विभव को ई और वी का विद्युत वाहक बल और सिरों के विभवांतर का अंतर मान सकते हैं और आंतरिक प्रतिरोध की विभवांतर और आंतरिक प्रतिरोध का अनुपात भी परिपथ की धारा का एक रूप हो सकता है। हम कह सकते हैं कि विद्युत वाहक बल आंतरिक और बाह्य प्रतिरोध दोनों पर कार्यरत है, सिरों का विभवांतर केवल बाह्य प्रतिरोध पे है और आंतरिक प्रतिरोध पे विभव विद्युत वाहक बल और सिरों के विभवांतर के अंतर के बराबर है। ये नीले फ्रेम और पीली हाईलाइट में आया हुआ विद्युत धारा का सेल का संबंध सभी प्रकार के विश्लेषण हेतु बहुउपयोगी है और इसे हम इस चित्र से समझ सकते हैं। विद्युत वाहक बल आंतरिक और बाह्य दोनों प्रतिरोधों पर कार्यरत है, बाह्य प्रतिरोध पर केवल सिरों का विभवांतर वी कार्यरत है और आंतरिक प्रतिरोध पर विभवांतर विद्युत वाहक बल और सिरों के विभवांतर का अंतर E माइनस we है। अगर बाह्य प्रतिरोध परिवर्तनशील हो तो तीन प्रतिरोध मान हमारे लिए विशेष अध्ययन उद्देश्य रखते हैं। एक स्थिति बाह्य प्रतिरोध का शून्य मान है, जब हमने सेल के दोनों सिरों को मोटे तार से जोड़ देना है, बाह्य प्रतिरोध का मान शून्य हो जाना है, तो सेल के सिरों का विभव भी शून्य हो जाता है और इसे हम लघु परिपथ शॉर्ट सर्किट बोलते हैं। और ऐसी स्थिति में जब सिरों का विभव जीरो हो गया है तो सेल का सारा विद्युत वाहक बल आंतरिक प्रतिरोध पर आ जाता है और सेल की धारा विद्युत वाहक बल और आंतरिक प्रतिरोध के अनुपात के रूप में आ गई है। और ये धारा जिसे हम लघु परिपथ धारा शॉर्ट सर्किट करंट कहते हैं, वो धारा का अधिकतम मान है जो सेल से हम प्राप्त करते हैं। एक लेड एसिड बैटरी में आंतरिक प्रतिरोध का मान काफी कम होता है, तो अगर उसके सिरों को लघु परिपथ किया जाएगा तो बहुत अधिक धारा हमें शॉर्ट सर्किट कंडीशंस में प्राप्त होगी। वहीं लेक्लांसे सेल का आंतरिक प्रतिरोध सापेक्षता काफी अधिक होता है, वो एक ओम की कोटि का होता है। ऐसी स्थितियों में अगर लेक्लांसे सेल को शॉर्ट सर्किट किया जाता है तो शॉर्ट सर्किट की अधिकतम जो धारा हमें प्राप्त होती है वो बहुत अधिक मान की नहीं होती। सेल के लघु परिपथ की अलावा एक और स्थिति हमारे लिए महत्वपूर्ण है। जब हमने सेल के सिरों को खुला छोड़ दिया है, बाह्य प्रतिरोध का मान अनंत माना गया है, इसे हम ओपन सर्किट खुला परिपथ स्थिति कहते हैं। इस स्थिति में सेल में प्रवाहित धारा का मान शून्य होगा। ध्यान रहे, लघु परिपथ स्थिति में सेल के सिरों का विभव शून्य हुआ था और खुला परिपथ की स्थिति में सेल की धारा शून्य हो गई है। शून्य धारा की स्थितियों में सेल के आंतरिक प्रतिरोध में कोई विभवपात नहीं होगा और सारी के सारी सेल की विद्युत वाहक बल सिरों के विभव के तौर पर प्राप्त हो जाएगी। हम कहते हैं कि एक सेल का विद्युत वाहक बल सिरों पर प्राप्त वो विभवांतर है जो सेल की खुली स्थिति में शून्य धारा की स्थितियों में हम प्राप्त करते हैं। यहाँ नीले फ्रेम में आए हुए सेल धारा के रूप को इस पीली हाईलाइट में आए परिपथ को याद करके समझा जा सकता है। सेल का विद्युत वाहक बल आंतरिक और बाह्य दोनों प्रतिरोधों पर कार्यरत होकर धारा बनाता है। बाह्य प्रतिरोध का विभवांतर सिरों का विभवांतर V है तो परिपथ की धारा का ये स्वरूप हो सकता है। वहीं आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल are पर जो विभव का मान है वो विद्युत वाहक बल और सिरों के विभव का अंतर E माइनस we है और धारा का ये स्वरूप हमें प्राप्त हो गया है। सेल का विद्युत वाहक बल धारा प्रवाह के दौरान बाह्य प्रतिरोध में और आंतरिक प्रतिरोध दोनों में विभव मान रखता है। बाह्य प्रतिरोध के विभव V को हम विद्युत वाहक बल में आंतरिक प्रतिरोध की विभव पात को घटाकर प्राप्त कर सकते हैं और समझ सकते हैं कि एक बाह्य प्रतिरोध में धारा प्रवाह से जो विभवांतर आता है उसका मान अगर परिवर्तनशील प्रतिरोध के मान को घटाकर हम परिपथ में धारा का मान बढ़ाते हैं तो बढ़ती धारा पे सेल के आंतरिक प्रतिरोध में होने वाली धारा से विभवपात का मान बढ़ती हुई धारा पे बढ़ेगा और ये आंतरिक प्रतिरोध में विभवपात का मान जब बढ़ती धारा पे बढ़ता है तो सेल के सिरों का विभव बढ़ती धारा पे लगातार घटता हुआ रेखीय अभिलक्षण या लाल एलिप्स के सूत्र अनुसार हमें प्राप्त होता है। एक सेल परिपथ में बाह्य प्रतिरोध में प्राप्त शक्तियां बाह्य प्रतिरोध के सिरों के विभवांतर V और परिपथ की धारा I का गुणनफल है। जब हम खुला परिपथ स्थिति में देखते हैं तो सेल के सिरों पे विभव तो अधिकतम है विद्युत वाहक बल के बराबर, लेकिन धारा नहीं होने से खुला परिपथ की स्थितियों में कोई शक्ति नहीं है। इसी तरह से लघु परिपथ की स्थितियों में भी हालांकि धारा अधिकतम हो गई है लेकिन सिरों पे कोई विभव नहीं होने के कारण बाह्य शक्तियां शून्य है, तो सेल खुला परिपथ की स्थिति में भी और लघु परिपथ की स्थिति में भी कोई निर्गत शक्ति नहीं रखता है। निर्गत शक्ति का मान सेल के विभव और धारा का गुणनफल अगर हम देखें तो वो धारा बढ़ने के साथ पहले बढ़ता है, एक अधिकतम मान प्राप्त करने के बाद दोबारा घटता है और अधिकतम शक्तियां प्राप्त करने के लिए विभव और धारा के गुणनफल को हम जूल के नियम अनुसार आई स्क्वायर आर भी लिख सकते हैं और एक बाह्य प्रतिरोध में धारा का मान विद्युत वाहक बल में दोनों बाह्य और आंतरिक प्रतिरोध के भाग से प्राप्त करें और धारा को वर्ग करके प्रतिरोध से गुणा करें तो हमें भार में शक्ति का ये रूप प्राप्त हो जाएगा। और यहाँ बाह्य प्रतिरोध जो परिवर्तनशील है वो अंश और हर दोनों में अलग अलग रूपों में आ रहा है। जब परिवर्तनशील बाह्य प्रतिरोध का मान आंतरिक प्रतिरोध के बराबर हो जाता है तो हम पाते हैं कि सेल के सिरों पे, बाह्य प्रतिरोध के सिरों पे विभव का मान अधिकतम खुला परिपथ विभव के आधा मान हो जाता है और परिपथ की धारा अधिकतम लघु परिपथ धारा की आधी मान हो जाती है और ऐसी स्थिति में विभव और धारा का गुणनफल परिपथ की अधिकतम शक्ति E square by four R रूप धारण कर लेती है। हमारी परीक्षाओं में सेल की अधिकतम विभव, अधिकतम धारा और अधिकतम शक्तियों से संबंधित प्रश्न बार-बार पूछे जाते हैं, जिसे हम दोहराते हुए बहुत सहजता से याद भी कर सकते हैं। सेल के सिरों पर अधिकतम विभव खुला परिपथ स्थितियों में प्राप्त होता है, जब सेल में धारा शून्य है, आंतरिक प्रतिरोध में कोई विभवपात नहीं है और संपूर्ण विद्युत वाहक बल सिरों के विभवांतर के तौर पे खुले परिपथ की स्थितियों में हमें प्राप्त हो गया है। धारा शून्य होने के कारण निर्गत शक्तियां भूरे वक्र में दिखाई हुई है, शून्य है। सेल से अधिकतम धारा लघु परिपथ स्थितियों में प्राप्त होती है। लघु परिपथ स्थिति में जब मोटे तार से सेल के सिरे जोड़कर बाह्य प्रतिरोध को शून्य कर दिया जाता है तो सिरों का विभव भी शून्य हो जाता है और विद्युत वाहक बल आंतरिक प्रतिरोध पे पूरा का पूरा आके अधिकतम धारा बनाता है। लघु परिपथ की स्थिति में धारा अधिकतम है, लेकिन विभव नहीं होने के कारण कोई निर्गत शक्ति भी नहीं है। अधिकतम शक्तियों की स्थिति में अगर सेल का बाह्य प्रतिरोध परिवर्तनशील है तो इसका मान आंतरिक प्रतिरोध के बराबर होना चाहिए और इस स्थिति में सिरों का विभव खुला परिपथ के अधिकतम विभव का आधा है और परिपथ की धारा लघु परिपथ धारा की आधी है और अधिकतम शक्ति E square by four R हो गई है। यहाँ ये समझना भी जरूरी रहेगा कि अगर एक नियत बाह्य प्रतिरोध है और आंतरिक प्रतिरोध अगर परिवर्तनशील है तो इस नियत बाह्य प्रतिरोध में अधिकतम शक्ति के लिए अधिकतम धारा होगी और अधिकतम धारा आंतरिक प्रतिरोध के शून्य मान पे प्राप्त होगी। आगामी चार संख्यात्मक प्रश्नों के अभ्यास से विषय समझ बेहतरीन और परीक्षा उपयोगी बनेगी। एक सेल के सिरों के विभव और परिपथ की धारा के बीच में अभिलक्षण यहाँ चित्रानुसार है। इस सेल के लिए अगर हम बाहर से चार दशमलव पांच ओम का प्रतिरोध लगाएं तो terminal voltage क्या रहेगी ये ज्ञात करना है और इसी सेल के द्वारा बाह्य परिपथ को अधिकतम शक्ति कितनी दी जाएगी वो भी ज्ञात करना है। यहाँ अभिलक्षण से स्पष्ट है कि खुला परिपथ की स्थिति में जब धारा शून्य है तो जिस सिरों पर विभवांतर आ रहा है वो सेल के विद्युत वाहक बल EMF के बराबर है, तो हमें सेल का EMF तीन वोल्ट प्राप्त हो गया है। लघु परिपथ की स्थिति में सेल का विभव शून्य होने पर लघु परिपथ धारा छह एम्पियर बता रही है कि छह एम्पियर विद्युत वाहक बल और आंतरिक प्रतिरोध का अनुपात है और हम आंतरिक प्रतिरोध को खुला परिपथ में प्राप्त विद्युत वाहक बल में लघु परिपथ की धारा का भाग देके आधा ओम प्राप्त कर चुके हैं। अब इस सेल जिसका विद्युत वाहक बल तीन वोल्ट है, आंतरिक प्रतिरोध आधा ओम है, उसके साथ जब बाह्य प्रतिरोध साढ़े चार ओम लगाया है तो सेल की धारा गणना करने पे शून्य दशमलव छह एम्पियर हमें प्राप्त हो जाएगी। इस शून्य दशमलव छह एम्पियर धारा के साथ बाह्य प्रतिरोध आर जो साढ़े चार ओम है उसमें विभवपात I R he cell के सिरों का विभवांतर है जो दो दशमलव सात वोल्ट हमें प्राप्त हो गया है। हम सेल के सिरों के विभवांतर को विद्युत वाहक बल में आंतरिक प्रतिरोध की विभवपात घटा के भी प्राप्त कर सकते थे। आंतरिक प्रतिरोध 0.5 ओम में 0.6 एम्पियर धारा से 0.3 वोल्ट की voltage ड्रॉप होगी और विद्युत वाहक बल 3 वोल्ट में 0.3 वोल्ट की voltage ड्रॉप घटाने पर सिरों का विभव 2.7 वोल्ट हमें प्राप्त हो जाएगा। इस सेल का विद्युत वाहक बल खुला परिपथ में सिरों का विभवांतर 3 वोल्ट है और लघु परिपथ धारा 6 एम्पियर से हमने गणना करके सेल का आंतरिक प्रतिरोध आधा ओम प्राप्त कर लिया है और परिवर्तनशील बाह्य प्रतिरोध में अधिकतम शक्ति के लिए बाह्य प्रतिरोध का मान सेल के आंतरिक प्रतिरोध आधा ओम के बराबर होगा। तो विद्युत वाहक बल में दोनों प्रतिरोधों का योग का भाग देने से अधिकतम शक्ति की स्थिति में परिपथ की धारा तीन एम्पियर हमें प्राप्त हो गई है, जो लघु परिपथ धारा का आधा मान है। और इस धारा पे सेल के आंतरिक प्रतिरोध और बाह्य प्रतिरोध में कुल विद्युत वाहक बल का विभाजन हो जाएगा तो सिरों का विभव विद्युत वाहक बल का आधा एक दशमलव पांच वोल्ट हमें प्राप्त हो गया है और सिरों के विभव और धारा का गुणनफल परिपथ की शक्ति अधिकतम चार दशमलव पांच वाट हमें ज्ञात हो जाएगी। एक सेल परिपथ में जब बाह्य प्रतिरोध एक ओम है तो धारा तीन एम्पियर है और जब हम बाह्य प्रतिरोध का मान दो ओम कर देते हैं तो यह धारा घट के दो एम्पियर रह जाती है। अगर इसी बाह्य प्रतिरोध को तीन ओम कर देंगे तो सेल की धारा क्या होगी ज्ञात करना है। माना सेल का विद्युत वाहक बल EMF capital E और आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल are है। जब बाह्य प्रतिरोध एक ओम है तो परिपथ की धारा विद्युत वाहक बल में आंतरिक और बाह्य प्रतिरोध के जोड़ से हमें ज्ञात हो गई है, जो तीन एम्पियर दी हुई है। ये हमारा पहला समीकरण हो गया है। और जब बाह्य प्रतिरोध का मान दो ओम कर दिया गया है तो उसी सेल की धारा विद्युत वाहक बल ई और आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल are के साथ दो ओम के बाह्य प्रतिरोध में दो एम्पियर हमें दी हुई है। ये हमारा दूसरा समीकरण हो गया है। इन दोनों समीकरणों से हम विद्युत वाहक बल का मान पहले समीकरण से तीन आर प्लस तीन और दूसरे समीकरण से दो आर प्लस चार अगर निकाल लेते हैं और इसे हल करते हैं तो हम पाते हैं कि सेल का आंतरिक प्रतिरोध स्मॉल are एक ओम हमें प्राप्त हो गया है। सेल का आंतरिक प्रतिरोध एक ओम यहाँ रखने पे हम पाते हैं कि सेल का विद्युत वाहक बल छह वोल्ट ज्ञात हो गया है और अगर सेल का विद्युत वाहक बल छह वोल्ट है, आंतरिक प्रतिरोध एक ओम है, तो बाह्य प्रतिरोध तीन ओम में कुल प्रतिरोध चार ओम के साथ सेल का विद्युत वाहक बल छह वोल्ट एक दशमलव पांच एम्पियर धारा बनाएगा। एक सेल के सिरों पर एक आदर्श वोल्टमीटर जब जोड़ा जाता है तो वो बगैर धारा लिए हुए 2.2 वोल्ट पाठ्यांक पड़ता है। इसी सेल के सिरों पर जब हम 5 ओम का भार प्रतिरोध लगा देते हैं तो सेल के सिरों पे voltage वोल्टमीटर द्वारा घटने पे 1.8 वोल्ट नापी जाती है। तो सेल का आंतरिक प्रतिरोध हमें ज्ञात करना है। हमें दिया हुआ है कि खुला परिपथ की स्थितियों में सेल के सिरों का विभवांतर उसका विद्युत वाहक बल 2.2 वोल्ट है और सेल के सिरों पे 5 ओम का बाह्य प्रतिरोध लगाने पे विभव घट के 1.8 वोल्ट रह जाता है। हम सिरों के विभव और प्रतिरोध मान से परिपथ की धारा गणना कर सकते हैं। विभव धारा के अनुपात से ये धारा शून्य दशमलव तीन छह एम्पियर आ गई है। और सेल का आंतरिक प्रतिरोध ज्ञात करने के लिए सेल के आंतरिक प्रतिरोध पे जो voltage आती है, जब सिरों का विभव V है तो वो विद्युत वाहक बल और सिरों के विभव के अंतर के बराबर होती है। सेल का विद्युत वाहक बल 2.2 वोल्ट और सिरों का विभवांतर 1.8 वोल्ट, हमें पाठ्यांक मालूम है, परिपथ की धारा हमें मालूम है। तो सेल का प्रतिरोध सेल के आंतरिक प्रतिरोध में आए हुए विभवांतर और धारा के अनुपात से दस बटा नौ ओम हमें प्राप्त हो गई है। एक सेल का स्रोत विद्युत वाहक बल 12 वोल्ट और आंतरिक प्रतिरोध 2 ओम है और इसके साथ एक आदर्श एमीटर और एक बाह्य प्रतिरोध 4 ओम जोड़ा जाता है। सेल के सिरों पे एक आदर्श वोल्टमीटर से विभव का मापन किया जाता है, तो एमीटर और वोल्टमीटर के पाठ्यांक हमें बताने हैं। इस परिपथ में आंतरिक प्रतिरोध और बाह्य प्रतिरोध जोड़कर कुल प्रतिरोध 6 ओम है और 12 वोल्ट का विद्युत वाहक बल दोनों में 2 एम्पियर की धारा बना रहा है और यही एमीटर का पाठ्यांक हो जाएगा। परिपथ धारा 2 एम्पियर, 2 एम्पियर धारा से 4 ओम के इस बाह्य प्रतिरोध में जो सिरों का विभवांतर है वो 8 वोल्ट हमें प्राप्त हो गया है, वही हमारे वोल्ट मीटर की रीडिंग हो जाएगी। आज की इस बेहतरीन ज्ञानवर्धक लर्निंग वीडियो की मदद से आप सेल के बारे में समझ बेहतर बना पाए होंगे। सभी प्रकार के प्राथमिक सेल, वोल्टा, डैनियल और लेक्लांसे सेल की संरचना और कार्य व्यवहार को आपने समझा है। आप सेल के विद्युत वाहक बल और आंतरिक प्रतिरोध को भी ठीक से समझ गए हैं और वो किन कारकों पर निर्भर करते हैं ये बात भी आपके समझ में आई होगी। और सेल के विद्युत वाहक बल और आंतरिक प्रतिरोध पर आधारित परीक्षा उपयोगी प्रश्न आपको सफल बनाएंगे। हमारी दूसरी लर्निंग वीडियो भी इतनी ही ज्ञानवर्धक और परीक्षा उपयोगी हैं, जिन्हें आप अपने अध्ययन में भी इस्तेमाल करें और अपने दोस्तों के साथ भी साझा करें। अगर आपको हमारी डाउट क्लियरिंग ऑनलाइन क्लासेज और खूबसूरत परीक्षा उपयोगी पाठ्य सामग्री की आवश्यकता हो तो आप हमारी यूट्यूब मेंबरशिप नीचे ज्वाइन बटन दबाकर ज्वाइन कर सकते हैं। Have nice time, thank you very much.